आज के वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐप के बारे में जिसकी मदद से आप अपने फोन में सेव फोटोज को वीडियो में आसानी से कन्वर्ट कर सकते हैं। इसके अलावा उस वीडियो में ढेरों इफेक्ट्स भी दे सकते हैं। तो चलिए देखते हैं। तो फोन में सेव फोटोज को अगर आप एक वीडियो फाइल में यानी एक छोटी सी क्लिप या फिर छोटी सी मूवी टाइप में बदलना चाहते हैं तो इसके लिए आपको गूगल प्ले स्टोर में जाके एक ऐप इंस्टॉल करनी है। ऑलरेडी मैं ये ऐप इंस्टॉल कर चुका हूं, इसका नाम है मूवी एडिटर। तो गूगल प्ले स्टोर में जाके आपको सर्च करना होगा मूवी एडिटर। Movie editor search करते ही आपके सामने ढेरों ऐप आ जाएंगी, तो कंफ्यूज मत होइएगा। पहली ऐप है जिसमें फोर पॉइंट सिक्स रेटिंग दी गई है, ऑलरेडी ये मेरे उसमें इंस्टॉल दिखा रही है। मैं आपको दिखा देता हूं एक बार, video show enjoy movie video editor. तो ये ऑलरेडी मैं इंस्टॉल कर चुका हूं। चलिए ऐप ओपन करते हैं और शुरू करते हैं फोटो से वीडियो में बदलने का तरीका। ऐप ओपन करने के बाद आपको सामने तीन ऑप्शन दिखेंगे, पहला प्रीमियम, एडिटर और my studio. Premium यानी इसका एक प्रीमियम वर्जन भी है, अगर आप चाहें तो इसे खरीद भी सकते हैं, ले सकते हैं। इसमें कुछ आपको फीचर्स मिल जाएंगे, जैसे इसमें आपको ऐड नहीं आएंगे। वन ज़ीरो एट ज़ीरो पिक्सल की जो हाई डेफिनेशन के वीडियोस हैं वो आप एक्सपोर्ट कर सकते हैं, साथ में कई इफेक्ट्स मिल जाएंगे और जिप फाइल्स वगैरह आप ऐड कर सकते हैं। तो ये सारी चीजें हैं आप इसमें पा सकते हैं, वरना इसे नॉर्मल भी यूज किया जा सकता है। छह महीने के लिए इसमें आपको एक हजार सौ रुपए पे करने होंगे और वहीं बारह महीने का अगर आप सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो एक हजार छह सौ पचास रुपए आपको पे करने होंगे। यहाँ पे हम इसका फ्री ट्रायल यूज कर रहे हैं। तो बैक जाते हैं और देखिए जैसा कि मैंने आपको बताया था इसमें ऐड भी आ गया है क्योंकि ये एक फ्री वर्जन है। अगर आप पेड वर्जन इसका लेते हैं तो ये ऐड वगैरह इसमें नहीं आएंगे। तो यहाँ से हम इसे क्लोज कर देते हैं और अब सेकंड ऑप्शन पे चलते हैं जो है एडिटर। एडिटर पे जाने पे आपको सारे के सारे ऑप्शन मिल जाएंगे जो हमें यूज करने हैं। जैसे यहाँ पे हमारा पिक्चर का फोल्डर है, यहाँ पे ये स्क्रीनशॉट है जो कि मैंने लिया है अभी अभी, वो भी यहाँ पे सेव है। तो आपके फोन में जो भी चीजें सेव है, फोटोज, वीडियो, वो सारी आपको यहाँ पे मिल जाएंगी। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले तो आप यहाँ पे जो भी फोटो अपनी यूज करना चाहते हैं, वीडियो में कन्वर्ट करना चाहते हैं, उसे सेलेक्ट करें। यहाँ पे कुछ फोटोज हैं जो मैंने सेव कर रखी हैं। अब वीडियो के लिए मैं इन्हीं में से कुछ फोटो का जो है सिलेक्शन करूंगा। जैसे इसे कर लेते हैं, इसे कर लेते हैं और ये आ, अगर आपके पास तो ज़्यादा फोटो हो तो थोड़ा बेटर रहता है क्योंकि स्पीड वगैरह भी आप सेट कर सकते हैं, लेकिन वीडियो थोड़ा सा अगर दो मिनट तक का हो तो थोड़ा सही लगता। तो चलिए मैंने फोटोज ऐड कर ली हैं जो मैं वीडियो में कन्वर्ट करूंगा। अब नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करते हैं और ये देखिए ये एक ऑटोमेटिक जो है इसने एक वीडियो टाइप का जनरेट कर दिया है। हालांकि इसमें हम और भी चीजें हैं वो ऐड करेंगे। जैसे सबसे पहले बारी बारी से हम हर चीज देखते हैं क्या करना होगा हमें। सबसे पहले हम मैं ऐड करता हूं इसमें म्यूजिक जो आपके बैकग्राउंड में चलेगा। अब म्यूजिक ऐड करने के दो तरीके हैं। पहला तो इसमें जो पहले से डिफॉल्ट इसमें दिए गए हैं कुछ म्यूजिक फाइल्स वो ऐड कर सकते हैं, नहीं तो अगर आप चाहें तो आपके फोन में जो म्यूजिक फाइल्स सेव हैं या कोई गाना लगाना चाहते हैं तो वो भी इसमें ऐड कर सकते हैं। जैसे ये मेरे फोन में कुछ म्यूजिक फाइल सेव हैं, मैं इन्हें ऐड करता हूं। यहाँ पे आप इसे चेक भी कर सकते हैं जो म्यूजिक ऐड कर रहे हैं वो कैसा है, और ये हमारा बैकग्राउंड में म्यूजिक ऐड हो गया। अब आगे बढ़ते हैं एडिट। यहाँ पे आप देख रहे होंगे नीचे ढेरों ऑप्शन आ रहे हैं, clip edit, subtitle, effect, mosaic, transition, sticker, multi music. तो इन सब ऑप्शंस के अपने अपने यूज हैं। आप वीडियो को कितना ज्यादा इंटरेक्टिव और किस तरह का वीडियो बनाना चाहते हैं उस पर डिपेंड करता है। जैसे यहाँ पे सबटाइटल की बात करते हैं तो आप वीडियो में अपने टेक्स्ट लगा सकते हैं। जैसे हम यहाँ पे प्लस में जाके टेक्स्ट लिखते हैं। मैंने एक नॉर्मल ऐसे टेक्स्ट डाल दिया है, आप कुछ भी लिख सकते हैं, नेचुरल सीन, और ये यहाँ पे डाल दिया। अब देखिए जैसे ही मैंने टेक्स्ट डाला मेरे सामने यहाँ पे कई तरह के इफेक्ट भी खुल गए हैं जो आप टेक्स्ट में ऐड कर सकते हैं। जैसे ये देखिए, तो इसे आप अपने हिसाब से चूज कर सकते हैं और चाहें तो इस टेक्स्ट को आप अपने हिसाब से पोजीशन भी दे सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने इसे मिडिल में पोजीशन दे दी और इस ये टेक्स्ट आपके कितना लंबा, कितनी इमेजेस तक जाए वो भी आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। तो इसे हम सेट कर देते हैं यहाँ पे और अब देखिए, ये देखिए इसका थोड़ा सा टाइम हम और बढ़ा देते हैं क्योंकि ये टेक्स्ट बहुत, और ये हमने इसका थोड़ा टाइम बढ़ा दिया है। और ये देखिए तो टेक्स्ट अब हमारा ऐड हो चुका है। ऊपर की ओर जो टिक मार्क देख रहे हैं उस पर क्लिक करके ये हमारा टेक्स्ट ऐड हो गया। अब वीडियो का अगर आप साइज देख रहे होंगे तो यहाँ पे देखिए वीडियो का साइज अट्ठाईस सेकंड आ रहा है। अब मैं चाहता हूं कि थोड़ा सा इसे बढ़ा दिया जाए और जो इमेजेस जल्दी जल्दी जा रही हैं वो थोड़ी सी देर से जाएं। तो इसके लिए सेटिंग में जाके ड्यूरेशन में क्लिक करना होगा और ये देखिए तीन पॉइंट नौ सेकंड, और ये देखिए हमारा पूरा वीडियो का जो साइज है वो सत्तावन सेकंड हो गया, यानी हर इमेज के बीच का जो गैप है वो बढ़ा दिया है मैंने।
और इसे यहाँ पे जैसा कि मैंने बताया टिक मार्क लगा देते हैं। तो इस तरीके से वीडियो का साइज बढ़ चुका है। चलिए इसमें कुछ और चीजें ऐड करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और इसमें चेक करते हैं थीम के ऑप्शन में। थीम के ऑप्शन में आपको कई थीम्स मिल जाएंगी। अगर आप बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं करना चाहते हैं, बहुत ज़्यादा इफेक्ट्स नहीं देना चाहते हैं अलग अलग, तो थीम भी चूज कर सकते हैं। इसमें क्या है कि आपको कुछ खास नहीं करना है। यहाँ पे जो भी थीम आपको सेलेक्ट करनी है, जैसे यहाँ पे लव स्पार्क फर्स्ट थीम है, ये मैंने सेलेक्ट कर ली। और ये देखिए ऑटोमेटिक जो है इफेक्ट्स, और सिर्फ आपको टेक्स्ट देना होगा अगर देना चाहते हैं। बाकी जो उसमें इफेक्ट्स वगैरह है, कलर चेंजेस वगैरह है, वो ऑटोमेटिक आपके आ जाएंगे। जैसे देख सकते हैं जो इमेजेस हैं उनमें धीरे धीरे से एक इफेक्ट भी आ रहा है। तो इस तरीके से आप एक अपना वीडियो बना सकते हैं। अगर आप नहीं चूज करना चाहते हैं थीम तो यहाँ पे नन कर देता हूँ। आप सेपरेट जाके और इस तरीके से यहाँ से भी आप अलग अलग इफेक्ट डाल सकते हैं, ट्रांजिशन डाल सकते हैं, जैसा कि ये देखिए। तो इस इमेज में मैं इसे डाल देता हूँ, इस इमेज में मैं इसको डाल देता हूँ, इस इमेज में मैं इसको डाल देता हूँ। अब देखिए मेरा वीडियो किस तरीके से आएगा। और ये है हमारा टेक्स्ट, और ये देखिए बीच में जो मैंने ट्रांजिशंस ऐड किए हैं वो भी यहाँ पे आ गए हैं, ये देखिए। इसके अलावा और भी इसमें चीजें हैं जो ऐड कर सकते हैं। अगर आप अपना वॉइस ओवर यानी अपनी आवाज देना चाहते हैं तो वो भी यहाँ से दे सकते हैं। नीचे की ओर इसमें ऑप्शन दिए गए हैं। फिल्टर्स कई तरह के इसमें दिए गए हैं। आप चाहें तो इमेजेस के बीच बीच में स्टिकर्स भी अपने लगा सकते हैं। जैसे यहाँ पे मैं एक स्टिकर लगाता हूँ, और स्टिकर स्टिकर स्टिकर्स में ये इसका आप साइज भी चेंज कर सकते हैं। और ये स्टिकर हमने यहाँ पे लगा दिया है। फिर से सेलेक्ट कर देते हैं। अब हमारा ये स्टिकर जैसा देख रहे होंगे, ये यहाँ पे प्ले करते टाइम स्टिकर आएगा। और ये एक और इफेक्ट इसमें दिए गए हैं, ये बहुत ही अच्छे इफेक्ट हैं। चलिए मैं दिखा देता हूँ। ये देखिए, अब जैसे आपको इस इमेज में एक उल्का पिंड जिसे हम कहते हैं हिंदी में, वो अगर दिखाना चाहते हैं तो आप ये इफेक्ट दे सकते हैं। इसके अलावा शूटिंग स्टार और बबल्स, आप देख रहे हैं, ये देखिए। हालांकि इस तरह की इमेजेस में ये इफेक्ट की जरूरत नहीं है, लेकिन मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ कि इस तरह के इफेक्ट्स आप अपनी इमेज के हिसाब से जो वीडियो बनाना चाहते हैं वो यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तो चलिए ये ऐड ही कर देते हैं यहाँ पे, और ये हमने यहाँ पे इसे ऐड कर दिया है।
तो लगभग मैंने आपको सारे इसमें इफेक्ट्स वगैरह बता दिए हैं जो इसमें आप ऐड कर सकते हैं, और साथ में इसमें टेक्स्ट भी मैंने आपको बता दिया है कैसे ऐड कर सकते हैं। तो बहुत ही आसान है अपनी फोटोज को जो है उसे एक वीडियो में कन्वर्ट करना। और हम यहाँ पे ओके फाइनल कर देते हैं। अब देखिए यहाँ पे आपको ढेरों ऑप्शन मिल रहे हैं। आपको जो वीडियो है आप उसे कन्वर्ट करने के बाद कहाँ पे शेयर करना चाहते हैं, डायरेक्ट यूट्यूब में डाल सकते हैं, फेसबुक में पोस्ट कर सकते हैं, इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप में शेयर भी कर सकते हैं, मेल कर सकते हैं। इसके अलावा अगर मोर में हम क्लिक करते हैं तो और फोन में जो ऑप्शन दिए गए हैं वो भी आपको यहाँ मिल जाएंगे। हम इसे यहाँ पे सेव टू गैलरी कर देते हैं और ये हमारा वीडियो देखिए सेव होना शुरू हो गया है। इसके अलावा गूगल प्ले स्टोर में जैसा मैंने आपको बताया बहुत सी ऐप दूसरी मिल जाएंगी, लेकिन मैंने ऐप इंस्टॉल करके देखी वो मुझे इतनी बेटर नहीं लगी। उसमें बहुत ज़्यादा ऐड आ रहे थे और इतने ज़्यादा इफेक्ट्स भी नहीं दिए गए थे, थोड़ा यूज़ करना उन्हें मुश्किल था। ये बहुत ही सिंपल और आसान ऐप है और कई इफेक्ट्स हैं जो आपको ट्रायल वर्जन में मिल जाएंगे। और ये हमारा वीडियो सेव हो गया है। चलिए अब हम इसे प्ले करके देख लेते हैं। थोड़ा सा टाइम दे के अगर चाहें तो इसे और आप क्रिएटिव बना सकते हैं, जो इमेजेस हैं उनमें और अच्छी तरीके से ऐड कर सकते हैं टेक्स्ट वगैरह। अभी एक सिर्फ नॉर्मल है, जो जो चीज़ें इसमें दी गई हैं ऐप में आप उन्हें कैसे यूज़ करें ये मैंने आपको इसमें बता दिया है। अगर आपको ये ऐप पसंद है तो आप इसे इंस्टॉल कर सकते हैं गूगल प्ले स्टोर से फ्री में। और साथ में ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए, और अगले वीडियो में भी मैं आपके लिए कुछ इसी तरह की ऐप्स और नई जानकारी लेके आऊँगा।